नमस्कर दोस्तों स्वागत है आपका फार्मारोक्स के यूटूब एज्योगिस्टन चैनल में तो आज की ओडियो लेक्चर में हम कुछ ऐसे हैल्फ प्रॉब्लेम और उसके सॉल्यूसन के बारे में बात करेंगे जैसे कि स्कीन के उपर इस तरह से गंबिर इंफेक्शन हो गया है फिर दूसरी हम कंडिसन देखे तो यहाँ पर जो आप देख रहे हैं कि इस तरह से रेडनेस देखने को मिल रही है पूरे लेक्स के रिया में और स्कीन के उपर इंफेक्शन देखने को मिल रहा है कि जिसको हम डर्मेटाइटिस हुआ ऐसा कहते हैं तो यहाँ पे आप जो देख रहे हैं कि पूरी चेस्ट के उपर इस तरह से रेड कलर के पैचिस जैसे बन रहे हैं और वहाँ पे सूजन आ जाती है और पेसंट को काफी ज़्यादा जो है वो इचिंग होती है फिर ल्यूपस की बीमारी हो जाती है कि जिसके अंदर यहाँ पे जो हम देख रहे हैं उस तरह से स्कीन के उपर जो होते हैं गाल के आसपास जो नाक होता है उसके उपर आखों के उपर इस तरह से रेडनिस और स्वैलिंग देखने को मिलती है स्कीन के उपर फिर एक और स्कीन के समस्या कि जिसको हम कहते है सोराइसिस का रोग होना तो यह प्राब्लेम भी स्वाल करेगा हमारा यह टाबलेट फिर जो गंबिर स्कीन इंफेक्शन हो जाते हैं इस तरह से यह वहाँ पर पस्फर्मेशन भी बन जाती है सुजन भी हो जाती है फिर Lichen Planus की जो तवचा हो जाती है यहाँ पे जो आप देख रहे है पीक में तो ऐसा स्कीन के उपर जो है वो देखने को मिलता कि जिसको हम Medical Terms में Lichen Planus कहते हैं फिर गठिया सबंदी विकार भी हो रहा है कि जिसको हम Arthritis का Problem कहते है तो उसमें भी हमारी ये Medicine यूज़ की जाएगी और सरीर में सुजन हो गई है और इस तरह से Redness हो रही है Skin Infection के कारण तो ये सबी हैल प्रॉब्लेम को Sol करने वाली बहुत अच्छी Tablet के बारे में डीटेल में सिखते हैं आज के Lecture में और जानेंगे Canacord for Tablet के बारे में कि जो गंबिर से गंबिर Skin Infection और सुजन चीजो Condition होती है उसको ठीक करने के लिए Use की जाती है तो ये सब अलग-अलग Chapters की हम Study करेंगे आज के Lecture में Canacord टाबलेट के बारे में और डीटेल में उसका जो वो Review करते हैं तो सुरुआर करते हैं बेजिक से तो Canacord for Tablet जो है वो ऐसी क्लास की Medication है कि जिसको हम Cortico Steroids कहते हैं मलब कि ये Steroids क्लास की Medication है Canacord जो है उसका Brand Name हो गया और उसके अंदर जो Salt Composition है उसकी हम बात करें तो Triamcinolone जो है वो उसके अंदर प्रेजेंट है कि जिसकी 4 मिलिग्राम स्ट्रेंथ रहेगी एक Tablet के अंदर हो Manufacture की हम बात करें तो Abbott उसके Manufacture है और Triamcinolone के बारे में मैं आपको थोड़ा और बताओ तो ये एक Popular Cortico Steroids Drug है कि जो बहुत सारी Inflammatory Condition को ठीक करने के लिए उसकी जाती है Especially Skin Related जो Inflammatory Condition है उसको ठीक करने के लिए ये एक बहुत अच्छी Medicine के तौर पे हम यूज कर सकते हैं तो Abbott उसके Manufacture है और Abbott के बारे में बताओ तो एक American Multinational Pharmaceutical Company है कि जिसकी India में Head Office जो है वो मुंबई में है तो ऐसे ही आपको बहुत सारी बीमारियों के बारे में सीखना अच्छा लगता है उनके उपचार उनमें कौन सी दवाई या यूज होती है तो आप हमारी बुक जो है उसको जरूर से पर्चस कर सकते है तो ये बुक को लेने के लिए आप ये वाले नमबर पे हमें WhatsApp कर सकते है तो काफी affordable price के अंदर पूरी color printed book जो है वो आपको मिल जाएगी तो यहाँ पे आप बुक की जो detail जो है वो देख सकते है तो अब topic पे वापस आते है तो ये जो medicine है वो अलग-अलग allergic जो disorders होते है specialist skin के उपर जो allergic reactions हो जाती है उसको ठीक करेगा फिर जो ulcerative colitis है arthritis है, lupus की problem, soritis जो breathing disorders होते है उसको ठीक करने के लिए Canacord को prescribe किया जाता है अब उसके label के बारे में अच्छे से समझ ले तो ये जो है वो prescription based medication है यहाँ पे Rx लिखा हुआ है फिर Canacord 4 जो है उसका brand name है salt composition जो है वो triamcinolone की जो Indian pharma को प्याके standard के cutting to बनाय गया है फिर label में हम यहाँ पे देखे तो cidule ash की drug है warning देखी गई है वहाँ पे तो cidule ash की warning ये रहती है कि जब भी उसको retail में बेचा जाता है तो valid prescription के साथ ही उसको retail में बेचा जाता है बिना prescription के ये medication जो है वो आपको नहीं मिलती even कोई लेता भी है और उसके serious side effect होते है तो काफी ज़दा complications हो सकते है फिर uncoded type की ये tablet रहेगे यहाँ पे आप देख सकते है ब्लिस्टर पेक में अविलेबल है और एक ब्लिस्टर के अंदर आपको 15 tablets जो है वो मिलती है वर्किंग के बारे में समझते है तो ये medicine हमारी बोडी में ऐसे chemical को block करता है जो pain and sujan के लिए responsible है तो मान लो कि कही पे ऐसी condition produce होती है और कुछ ऐसे chemical release हुए कि उसके करण वो जगा पे हो जाती है sujan हो जाती है inflammation हो जाती है और उसके करण pain हो रहा है तो ये chemicals को block करते कि जिससे आगे जाके inflammation का जो problem हो swallow होता है साथ में ये body के जो muscles को relax करती है जिससे patient को काफी आराम मिलता है तो यहाँ पे जो लिखा है कि ऐसे chemical जो release होता है जो sujan के लिए responsible है उनको block कर देदा और इस तरह से canna code for जो है वो काम करता है dose की हम बात करें तो उसकी range है 4 से लेकर 32 mg per day महलें कि मैं axiमum 32 mg जितना पूरे दिन में लेख सकता है patient और minimum 4 mg जितना dose भी लिया जा सकता है और tablet को बिना तोड़े उसको निगल जाना होता है and food के साथ लेना होता है और milk avoid लेनी करना चाहिए अगर आप यह medication लेते है because इससे कारण क्या होता है कि अगर आप milk के साथ यह tablet को लेते है तो stomach upset हो सकता है acidity हो सकता है या फिर pet में disturbance जैसा हो सकता है तो usually क्या होता है कि prescribe जब किया जाता है तो दिन में दो बार लेने की advice रहती है और हर दो tablet की बीच में at least 6-8 गंटे का time interval जो है वो रखा जाता है price के हम बात करें तो जो latest price है December 2023 के according to तो उसकी price रहे कि 160 रुपिस 15 tablet की 10 रुपे की आसपास या फिर 11 रुपे की आसपास पढ़ती है तो यहाँ पे मैं फिर से reminder देना चाहूँगा कि हमारी जो book है decision treatment बीमारी यार उनका उपचार जरूर से purchase करें पूरी book यहाँ पे जो आप देख रहे हैं उस तरह से color version में available है सभी बीमारीयों के photographs आपको मिल जाते है medicines के जो brand होते हैं उनके अच्छे से peaks आपको मिल जाते हैं तो उसको जरूर से purchase करें link मैंने आपको description box में देदी है as well as आप pin comment के अंदर भी comment कर सकते हैं आगे समझते हैं उसके कुछ side effects तो canna got for और अगर लेता है कोई तो pate में upset जैसा आपको fill करते हैं मतलब की pagpate में challenge जैसा fill h difficulties acidity जैसा fill hancia insomnia मनलब की रात को late तक जोनीद नहीं आती pagpate में irritation जैसा feel होता है gut में भी जो मतलब की जो मारे intestine से वहां भी irritation जैसा feel कर सकता है patient 상황 सिरदर्ध होना, डिजिनेस, टाइडनेस, मतलब कि नीन दाना, ठकान रहना, उबासी वगएरा लेते रहना और कमजूरी जिसा कुछ लोग महिसुस करते हैं इसको लेने के बाद, इरिटेशन हो सकता है, विकनेस आ सकती है, मतलब कि कमजूरी, ठकान जिसा महिसुस करना, फिर वर्निंग्स हम देखिए, तो कौनसे कंडिशन में कैना कॉट फॉर्ड को नहीं ली जाती, या फिर ऐसे पेशन्ट कि जिनको ये टाबलेट प्रिस्क्राइब नहीं की जा सकती, तो वो है एक पैप्टिकल सर्स के पेशन्ट, या फिर किसी को पैप्टिकल सर्स है, और या फिर पैप्टिकल सर्स की मेडिकल हिस्ट्री रही है, तो उनको कैना कॉट फॉर्ड टैबलेट नहीं दी जाती, फिर सीवियर ऑस्टियोपोरोसिस के पेशन्ट है, severe myopathy, viral infection, glaucoma and metastasizing tumors के जो patient है उनको ये medication नहीं दी जाती अब pregnancy category के बात करें तो C है तो जो pregnancy category C की दवया होती है वो completely unsafe होती है pregnancy के दोरान तो उनको avoid करनी होती है pregnancy के दोरान कि अगर कोई person pregnant है और ये tablet prescribe की जाती है तो वो गलत रहेगा pregnancy में ये medication को नहीं दी जाती फिर जो breastfeeding का जो period होता है बच्चों में उसमें भी ये नहीं दी जाती मलब कि जो baby है वो breastfeeding कर रहा है तो उसको भी side effects दो सकती है अगर उसकी mother ये tablet लेती है breastfeeding period में तो ये ध्यान रखना है drug-drug interactions हम देखे तो यहाँ पर जो हम देख रहे हैं कि जो antifungal से itraconazol, ketoconazol इसके साथ combination में canacord को कभी भी use ना करें because ये दो drugs के बीच में drug-drug interactions हो सकती है telithromycine, reformycine, clarithromycine फिर nephazodon, theophile, indizoxyn, phenytoin, cyclospurin के साथ ये drug-drug interactions कर सकती है तो अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा तो यहाँ पर क्लिक करके आप मेरा ये वीडियो भी देख सकते हैं कि जहाँ पर मैंने detailed information दी है medicines और बीमारियों के बारे में so good luck and all the